जय सिया राम दोस्तों। तो आज हम बात करने वाले हैं नाग स्तोत्र के बारे में और नवनाग स्तोत्र के बारे में, इसके महत्व के बारे में भी जानेंगे, अर्थ के बारे में भी जानेंगे और क्या-क्या लाभ आपको प्राप्त हो सकते हैं ये स्त्रोतों का पाठ करने से, इनके बारे में भी हम चर्चा करेंगे और ये भी जानेंगे कि आपको इन स्त्रोतों को किन-किन शुभ मौक़ों पर ज़रूर से पढ़ना चाहिए, तो आपको इसका अनंत गुना लाभ देखने को मिलता है। दोस्तों, सावन का महीना चल रहा है। इस सावन के महीने के आराध्य देव भगवान शिव माने जाते हैं और इसी महीने में जो है नाग पंचमी का त्यौहार भी मनाया जाता है। हम सभी जानते हैं कि भगवान शिव ने नागों को आभूषण के रूप में धारण कर रखा है, तभी नागों को जो है देवता के रूप में पूजित किया जाता है। आप सभी को ये जानकर हैरानी होगी कि नाग देवताओं के भी स्रोत होते हैं जिनके पाठ करने से आपको अखंड सौभाग्य लक्ष्मी की प्राप्ति होती है। तो आज हम बात करने वाले हैं बिल्कुल ऐसे ही दो स्त्रोतों के बारे में। तो पहला स्रोत आता है यहाँ पर नाग स्तोत्रम। आइए इसके बारे में आज हम जान लेते हैं। तो नाग स्तोत्र जो है वो नाग देवता को समर्पित है। इस स्त्रोत के जरिए उन्हें धन्यवाद व्यक्त किया जाता है कि उन्होंने संपूर्ण पृथ्वी का भार अपने मणि पर धारण किया हुआ है। हिंदू धर्म में नाग पंचमी पर नाग देवता की पूजा अर्चना करने का विधान भी है। जिस भी व्यक्ति की कुंडली में काल सर्प योग होता है उसे भी इस स्त्रोत का पाठ करने से फल की प्राप्ति होती है। इस स्त्रोत का पाठ करने से सर्प भय से भी आपको मुक्ति मिलती है। हिंदू मान्यताओं में नाग देवता को पूजनीय स्थान प्राप्त है, इसीलिए उनकी पूजा अर्चना की जाती है। देश में उनके कई प्रसिद्ध मंदिर भी बनाए जाते हैं और उनमें से सबसे खास मंदिर जो है वो है नागचंद्रेश्वर का मंदिर, जो कि महाकाल में स्थित है। और ऐसा कहा जाता है कि इस मंदिर की रक्षा 365 दिन तक्षक नाग जो है वो करते हैं। ऐसा भी कहा जाता है कि तक्षक नाग जो है महाकाल मंदिर में साधना में लीन रहते हैं, इसलिए साल भर यह मंदिर बंद रहता है, केवल नाग पंचमी के दिन ही वो खुलता है। और ऐसा माना जाता है इस मंदिर के बारे में कि जो भी व्यक्ति काल सर्प दोष, नाग दोष से पीड़ित हो उसको इस मंदिर के दर्शन ज़रूर से करना चाहिए। जो भी व्यक्ति नाग देवता के दर्शन करने के साथ साथ नाग स्तोत्र का पाठ भी करते हैं तो उन्हें कल्याणकारी फल की जो है प्राप्ति होती है। नाग पंचमी के दिन यदि नागों की पूजा की जाए तो उस व्यक्ति को नाग से किसी प्रकार का भी भय नहीं रहता। नाग पंचमी पर कुशा से नाग बनाकर उसका दूध, दही, घी से पूजन करना और नाग स्तोत्र का पाठ करने से नाग देवता अत्यधिक प्रसन्न हो जाते हैं। नाग स्तोत्र का नियमित रूप से पाठ करने से मनुष्य को सभी क्षेत्रों में विजय की प्राप्ति होती है। काल सर्प दोष निवारण के लिए इस नाग स्तोत्र का नित्य पाठ करना अच्छा माना जाता है। श्राद्ध पक्ष में भी नाग स्तोत्र का पाठ करने से पितृदोष से आपको मुक्ति मिलती है।
इसीलिए श्राद्ध काल में विधिवत तरीके से नाग स्तोत्र का पाठ ज़रूर से करना चाहिए। जो जातक इस स्तोत्र का पाठ करता है तो उसके ऊपर यदि राहु केतु का दुष्प्रभाव भी होता है तो वह भी समाप्त हो जाता है। नाग देवता माता लक्ष्मी जी के सेवक भी माने जाते हैं। वह अमूल्य नागमणियों एवं देवनिधियों के प्रहरी भी माने जाते हैं। यानी कि जो नागमणियाँ हैं, जो अमूल्य नागमणियाँ हैं, वो इनकी ही देखरेख में रहती हैं। इस कारण प्रतिदिन नाग स्तोत्र का पाठ करने से माता लक्ष्मी का आशीर्वाद भी आपको प्राप्त होता है और व्यक्ति को कभी भी धन धान्य की कमी नहीं होती है। नाग स्तोत्र मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, तो आप उसको वहां से पढ़ सकते हो। आइए अब जान लेते हैं नाग स्तोत्र का हिंदी में क्या अर्थ होता है। तो पहला श्लोक कहता है कि जो सर्प ब्रह्मा लोक में और शेषनाग के साथ पुरोहित के रूप में है, उन सभी सर्पों को मेरी पूर्ण श्रद्धा भावना के साथ मैं नमस्कार करता हूँ। दूसरा श्लोक, जो सर्प विष्णु लोक में है और उनमें वासुकी प्रमुख हैं, उन सभी सांपों को मेरी पूर्ण श्रद्धा भावना के साथ मैं नमस्कार करता हूँ। तीसरा श्लोक, जो सर्प रुद्र लोक में है और उनमें तक्षक प्रमुख हैं, उन सभी सर्पों को मेरी पूर्ण श्रद्धा भावना के साथ मैं नमस्कार करता हूँ। चौथा श्लोक, जो सर्प खांडव में है और अग्नि के दहन में और स्वर्ग में भी समाहित हैं, उन सभी सर्पों को मेरी पूर्ण श्रद्धा भावना के साथ मैं नमस्कार करता हूँ। पांचवा श्लोक, जो सर्प यज्ञ सत्र के अवसर पर अस्थि किन द्वारा रक्षित होते हैं, उन सभी सर्पों को मेरा पूर्ण श्रद्धा भावना के साथ नमस्कार है। छठा श्लोक, जो सर्प प्रलय के समय और कारकोटक प्रमुख सर्प हैं, उन सभी सर्पों को मेरा पूर्ण श्रद्धा भावना के साथ नमस्कार है। सातवां श्लोक, जो सर्प धर्म लोक में हैं और वैतरणी नदी में आश्रित हैं, उन सभी सर्पों को मेरा पूर्ण श्रद्धा भावना के साथ नमस्कार है। आठवां श्लोक, जो सर्प पर्वतों में हैं और धारियों के संगमों में स्थित हैं, उन सभी सर्पों को मेरा पूर्ण श्रद्धा भावना के साथ नमस्कार है। नवा श्लोक, जो सर्प गांवों में या जंगलों में विचरण करते हैं, उन सभी सर्पों को मेरा पूर्ण श्रद्धा भावना के साथ उनको मैं नमस्कार करता हूँ। दसवां श्लोक, जो सर्प पृथ्वी पर हैं और जमीन के अंदर भी रहते हैं, उन सभी सर्पों को मेरा पूर्ण श्रद्धा भावना के साथ नमस्कार है। अंतिम ग्यारहवां श्लोक, रसातल में जो सर्प हैं वे अनंत और बहुत बलशाली हैं, मैं उनको नमस्कार करता हूँ जो हमेशा मेरे प्रति प्रसन्न और आनंदित हों। इस प्रकार से जो नाग स्तोत्र है उसका अर्थ समेत यदि आप इसका प्रतिदिन पाठ करते हैं या नाग पंचमी के दिन इसका पाठ करते हैं तो नाग देवता आपकी रक्षा भी करते हैं और आपको धन धान्य से भी परिपूर्ण कर देते हैं। और साथ ही साथ जो भी आपकी कुंडली के अंदर राहु हो, केतु हो, काल सर्प दोष हो, नाग दोष हो, किसी भी तरीके का पितृ दोष हो, तो वो सब इनकी कृपा से दूर हो जाता है। अब हम बात करते हैं नवनाग स्तोत्र के बारे में। नवनाग स्तोत्र में नौ तरीके के सांपों की जो है प्रार्थना की गई है, जिनमें पहला जो नाग है वो है शेषनाग, दूसरे नाग हैं कारकोटक नाग, तीसरे नाग आते हैं वासुकी नाग, चौथे आते हैं पद्म नाग, फिर आते हैं धृतराष्ट्र नाग, फिर आते हैं शंखपाल नाग, कंबल नाग, तक्षक नाग और कालिया नाग। इस तरीके के इनके जो नौ रूप हैं उनकी जो है प्रार्थना करी गई है नवनाग स्तोत्र के अंदर। उसके बारे में भी हम अर्थ के बारे में जानेंगे और महत्व के बारे में भी आगे जानते हैं। तो वीडियो में अंत तक ज़रूर से बने रहिए। श्री नवनाग स्तोत्र सर्पदोष, काल्प सर्पदोष, नाग दोष और मांगल्य दोष को शांत करता है। देवी नागेश्वरी, जिन्हें नागा देवी, नागा थाई, नागम्बा और नागा अम्बन के नाम से भी जाना जाता है, नाग देवी हैं। नवनाग स्तोत्र एक दिव्य मंत्र है जो उस व्यक्ति को संपूर्ण सुरक्षा प्रदान करता है जो इस मंत्र का अत्यंत ही भक्ति भाव के साथ पाठ करता है। नवनाग स्तोत्र का जप सभी प्रकार के बुरे प्रभावों, शाप मंत्र और काले जादू से बचने के साथ साथ उन्हें नकारने के लिए भी किया जाता है। नवनाग स्तोत्र भी मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, तो आप उसको वहां से पढ़ सकते हो। तो आइए सबसे पहले हम इनके कुछ श्लोकों के अर्थ जान लेते हैं। तो पहले श्लोक में कहते हैं, अनंत, वासुकी, शेषनाग, पद्मनाभ, कंबल, शंखपाल, धृतराष्ट्र और तक्षक यह नाग देवता के प्रमुख नौ नाम माने जाते हैं। दूसरा श्लोक कहता है कि जो लोग नित्य ही सायंकाल और विशेष रूप से प्रातःकालीन नामों का उच्चारण करते हैं उन्हें सर्प और विष से कोई भय नहीं रहता तथा उनकी सब जगह विजय होती है, अर्थात उनको सफलता प्राप्त होती है। नवनाग स्तोत्र जो है वो नाग देवता के नौ अवतारों के बारे में बताता है। इस स्तोत्र के माध्यम से नाग देवता को उनके सभी नाम के साथ स्तुति कर उन्हें प्रसन्न कर सकते हैं। नाग स्तोत्र का जप करने से मनुष्य सभी क्षेत्र में विजय हासिल करता है। इस स्तोत्र में नाग देवता के सभी नाम के साथ उन्हें धन्यवाद दिया गया है जो पृथ्वी के भार को अपने मणि पर उठाए हुए हैं। इसीलिए हम नाग देवता को इस स्तोत्र के माध्यम से धन्यवाद करते हैं। आइए लाभ के बारे में भी जान लेते हैं। नवनाग स्तोत्र हिंदू पौराणिक कथाओं में नौ नागाओं यानी नागों को समर्पित एक प्रार्थना है। यदि कोई भी व्यक्ति इस नवनाग स्तोत्र का पाठ करता है तो उसको सांप के काटने और सर्प संबंधी कष्टों से सुरक्षा मिलती है। नागाओं और द्वारा उत्पन्न बाधाओं और नकारात्मक ऊर्जाओं को ये दूर करता है। स्वास्थ्य, धन और समृद्धि के लिए आशीर्वाद भी देता है। ज्योतिष में नागाओं से जुड़े श्रापों या दोषों को दूर करता है ये स्तोत्र। नागाओं द्वारा प्रस्तुत प्राकृतिक ऊर्जाओं के साथ सामंजस्य भी स्थापित करता है। आध्यात्मिक विकास और ज्ञान की प्राप्ति भी करवाता है। सांपों से संबंधित भय और चिंता का निवारण भी कर देता है। नवनाग स्तोत्र को करने की विधि क्या है, इसके बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले आपको एक शांत और साफ जगह ढूंढें जहां आप बिना ध्यान भटकाए आराम से बैठ सकें। प्रार्थना और ध्यान के लिए अनुकूल शांत वातावरण बनाना महत्वपूर्ण होता है।
आप प्रतीकात्मक भेंट के रूप में एक दिया या धूप भी जला सकते हैं। दूसरा आता है मानसिक तैयारी। जब शुरू करने से पहले कुछ क्षण अपने मन की विकर्षणों को दूर करने के लिए निकालें और अपना ध्यान दिव्य नागों पर केंद्रित करें। जब सत्र के लिए उनके आशीर्वाद और मार्गदर्शन का आवाहन करना चाहिए। नवनाग स्तोत्र का जाप भक्ति और ईमानदारी से शुरू करना चाहिए। यदि आप संस्कृत छंदों से अपरिचित हैं, यानी कि आपको संस्कृत ठीक से पढ़नी नहीं आती है, तो आप आगे बढ़ते हुए रिकॉर्डिंग को सुन सकते हैं या किसी पाठ को भी पढ़ सकते हैं, या आप एक कविता के तौर पर आप पढ़ सकते हैं उसको, या हिंदी में भी आप उसका जाप कर सकते हैं। जप करते समय प्रत्येक शब्द और अक्षर के उच्चारण पर आपको ध्यान देना चाहिए। धीरे धीरे और स्पष्ट रूप से जप करने का प्रयास करना चाहिए, जिससे ध्वनि के कंपन आपके भीतर गूंज सकें। आइए अब जानते हैं कि ये स्रोत कौन-कौन कर सकता है और कब-कब करना चाहिए। नवनाग स्तोत्रम का जाप कोई भी व्यक्ति कर सकता है जो लिंग, उम्र या जाति की परवाह किए बिना दिव्य नागों का आशीर्वाद और सुरक्षा चाहता हो। इसका पाठ कौन कर सकता है, इस पर कोई विशेष प्रतिबंध नहीं लगाया गया है। जप को ईमानदारी, पूरी श्रद्धा और शुद्ध हृदय से ही करना चाहिए। नवनाग स्तोत्रम का जाप कब करना चाहिए, इसके लिए भी कोई कठोर नियम नहीं है, लेकिन इसके पाठ के लिए कुछ निश्चित शुभ समय से ज़रूर बताए गए हैं। आइए जान लेते हैं उन समय के बारे में। पहला आता है राहु काल के दौरान। वैदिक ज्योतिष में राहु काल प्रत्येक दिन लगभग 90 मिनट की समय का रहता है, जो राहु ग्रह द्वारा शासित होती है। इसे नई गतिविधियों की शुरुआत के लिए तो अशुभ माना जाता है, लेकिन आध्यात्मिक प्रथाओं और अनुष्ठानों को करने के लिए इसे उपयुक्त माना जाता है। राहु काल के दौरान नवनाग स्तोत्र का जाप करने से इसकी प्रभावशीलता बढ़ सकती है। यानी कि बात यह है कि यदि आप इसे राहु काल में करते हैं तो ये आपको नॉर्मल डेज की अपेक्षा या नॉर्मल टाइम की अपेक्षा राहु काल में ज़्यादा असर देखने को आपको मिलता है। दूसरा आता है नाग पंचमी के दिन, जो कि आ रही है 9 अगस्त को। तो नाग पंचमी एक हिंदू त्यौहार है जो सांपों की पूजा के लिए समर्पित माना जाता है। ये आमतौर पर सावन यानी कि जुलाई या अगस्त या चंद्र माह के शुक्ल पक्ष के पांचवें दिन पड़ता है। कई भक्त नागाओं का आशीर्वाद पाने के लिए इस दिन नवनाग स्तोत्र का जाप भी करते हैं। आप नवनाग स्तोत्र का जाप कर लीजिए, चाहे आप नाग स्तोत्र का जाप कर लीजिए। तीसरा आता है नवरात्रि के दौरान। देवी दुर्गा और उनके विभिन्न रूपों की पूजा के लिए समर्पित नौ रातों का त्यौहार नवरात्रि आध्यात्मिक प्रथाओं के लिए अत्यधिक शुभ माना जाता है। कुछ भक्त दिव्य नागों का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए नवरात्रि के दौरान नवनाग स्तोत्रम का जाप करना भी चुनते हैं इस समय को, जो कि अत्यंत ही लाभकारी रहता है। ये तो थे कुछ खास समय जिन पर आप इनको, इन स्रोतों को जाप कर सकते हैं। यदि आप चाहें तो आप रोज़ भी इनका प्रयास कर सकते हैं या जाप कर सकते हैं। जप में निरंतरता और ईमानदारी अक्सर जो है विशिष्ट समय की तुलना में अधिक महत्वपूर्ण होती है।
यानी कि जो आप करते हैं जो विशेष समयों पर, जैसे कि नाग पंचमी या नवरात्रि पर, तो उनके तो बहुत ही फलकारी आपको उपाय मिलते हैं। लेकिन यदि आप रेगुलर बेसिस पे अगर कोई भी जाप, कोई भी मंत्र जाप करते हैं या इन स्त्रोतों का जाप करते हैं तो वो इन मौक़ों से कहीं ज़्यादा असरकारक देखने को आपको मिलते हैं। यदि किसी भी व्यक्ति को ऐसा लगता है कि वे सर्प संबंधी दोषों से पीड़ित हैं या अपने ज्योतिष चार्ट में सर्प प्रतीकों के कारण चुनौतियों का सामना कर रहे हैं, यानी कि चार्ट के अंदर आपके काल सर्प दोष है या राहु केतु ने आपके सारे ग्रहों को ग्रस लिया हो, तो आपको इस उपाय को ज़रूर से करना चाहिए। ये नवनाग स्तोत्र का आपको जाप करना चाहिए, इससे आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। यह जो स्रोत हैं जहां आपको धन आदि लाभ, भौतिक लाभ और आध्यात्मिक लाभ भी देते हैं। जैसे आसन की स्थिरता शेषनाग देते हैं और मन के विकारों पर विजय भी दिलाते हैं। तो जो नाग नवनाग स्रोत है, इससे दूरदर्शिता बढ़ती है, ज्ञान चक्षु विकसित होकर खुल जाते हैं। दूरदर्शन सिद्धि, दूर श्रवण सिद्धि, भूभर्ग सिद्धि, कायाकल्प, मनोवांछित रूप परिवर्तन, गंध मित्रात, लोकाधिलोक गमन आदि ऐसी बहुत सी सिद्धियां हैं जो नाग कृपा से या नाग साधना से प्राप्त की जा सकती हैं। मगर इसके लिए आपको कठोर साधनाएं करनी पड़ती हैं या भौतिक लाभ की प्राप्ति के लिए एक एक दिन की नौ साधना भी कर सकते हैं। यदि आप साधना ना भी कर पा रहे हैं तो इन दो स्त्रोत्रों का आप, इन दोनों में से किसी भी एक स्त्रोत का जाप आप नियमित तौर पर कीजिए, आपको ज़रूर से कृपा मिलती है और साथ ही साथ माता लक्ष्मी की भी कृपा आपको देखने को मिलती है। और चूंकि जो नाग के जो स्वामी हैं वो भगवान विष्णु भी कहे गए हैं, जो शेषनाग पर विराजते हैं, और भगवान शिव ने वासुकी नाग को गले में धारण कर रखा है, तक्षक नाग भी उन्हीं की सेवा करते हैं, तो ऑटोमेटिकली आपको भगवान शिव और भगवान विष्णु की भी कृपा प्राप्त हो जाती है। तो ये थी मेरी छोटी सी इन्फॉर्मेशन नव नाग स्तोत्र और नाग स्तोत्र के बारे में। ये आप सबको कैसे लगी है कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइएगा। तो हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ में। तो अभी मैं आप सभी से लेती हूँ विदा। जय जय सिया राम।